दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। आपको मालूम होगा कि इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है वह पूर्णतः सही और सटीक होती है। उसी क्रम में आज की पांच बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे। आपको यह भी मालूम होगा कि मैं हमेशा आपको ऑथेंटिक जानकारी प्रोवाइड कराने का प्रयास करता हूं। अगर आपको सबसे पहले जानकारी चाहिए, सही और सटीक चाहिए, तो आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम पर सबसे पहले short में आपको जानकारी दी जाती है, उसके बाद विस्तार से youtube channel के माध्यम से जानकारी दी जाती है। तो youtube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। टेलीग्राम पर आपको दो चैनल दिखाई देगा, दोनों को ज्वाइन करिएगा, दोनों ही मेरा ही चैनल है। सबसे पहले मैं बात करूंगा टीजीटी पीजीटी में बाईस हज़ार पद ऐड होंगे, क्या ऐसा संभव है? सभी के जहन में सवाल है, क्या ऐसा संभव है? मैं आपको बता दूं, इसको लेकर धरना प्रदर्शन इको गार्डन में चल रहा है। एक झलक मैं आपको दिखाना चाहता हूं, उसके बाद विस्तार से मैं आपको बताऊंगा पद ऐड होंगे या नहीं होंगे, क्या कंडीशन है।
और इसके खिलाफ एक गहरी निराशा, हताशा और आक्रोश हमारे समाज में है। और इसलिए आपसे हमारा कहना है कि ये जो हमारी लड़ाई है, रोजगार अधिकार की लड़ाई, ये जारी रहेगी। और प्रदेश में छह लाख पदों की जो वादा किया गया था और खास तौर पर जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को निर्देशित किया गया था, हर हाल में वो किसी भी कीमत पर लागू करा के रहेंगे। धन्यवाद। इंकलाब जिंदाबाद।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्रदर्शन हो रहा है, धरना प्रदर्शन हो रहा है, शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन हो रहा है, सरकार तक अपनी बातों को पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। प्रयास कितना सफल होगा या तो वक्त बताएगा, लेकिन जो मुझे जानकारी है मैं वह बताना चाहता हूं। आपकी जानकारी कुछ अलग हो सकती है, आपकी प्रतिक्रिया कुछ अलग हो सकती है। पहली बात, जो पद विज्ञापित हैं जिसके लिए आवेदन हो रहे हैं उन पदों में बढ़ोतरी हो सकती है। जो पद विज्ञापित नहीं हैं ऐसे कोई भी पद नहीं जोड़े जाएंगे। फिर मैं बता दूं, जो पद विज्ञापित नहीं है उसमें पद ऐड नहीं किए जाएंगे। जिसकी भर्ती ही नहीं आई है, विज्ञापन में जिक्र ही नहीं है, उस पद को ऐड नहीं किया जाएगा। जहां तक रही बाईस हज़ार पद ऐड करने की बात, तो यह संभव नहीं है। अभी की जानकारी के अनुसार प्रयास करते रहिए। अगर कोई अपडेट मिलती है कि पद ऐड होंगे तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन मैं आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी दे रहा हूं कि पद ऐड होने की संभावना कम है, यानी कि बाईस हज़ार की बात कर रहा हूं। कुछ पद ऐड हो सकते हैं, लेकिन बाईस हज़ार पद ऐड हो जाएं इसकी संभावनाएं ना के बराबर हैं। पहले सत्ताईस की बात हो रही थी, अब बाईस की बात हो रही है। कुछ दिन में देखिएगा बात ही नहीं होगी और भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी। agnipath योजना को लेकर है, agnipath योजना का पूरे देश में विरोध हो रहा है। आपको भली भांति मालूम होगा कि agnipath योजना कितना अच्छा है, कितना बुरा है। रेगुलर सैनिक चाहिए या संविदा पर सैनिक चाहिए, इसके बारे में आप लोग खुद डिसाइड कर सकते हैं। देश की रक्षा सबसे बेहतरीन ढंग से कौन कर सकता है, अग्निपथ योजना के अंतर्गत अग्निवीरों की जो भर्ती होगी वह चार साल के लिए होगी। इससे पहले उन्नीस साल का कार्यकाल था, पंद्रह साल का कार्यकाल था, जिसको युवा बेहतर बता रहे हैं। अग्निपथ योजना के तहत जो अग्निवीरों की भर्ती होगी उसमें पेंशन की व्यवस्था नहीं है, रिटायर्ड होने के बाद कैंटीन की व्यवस्था नहीं है, मेडिकल की व्यवस्था नहीं है और बच्चों के कोटे की व्यवस्था नहीं है। सारी व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। अब अग्निपथ योजना के अंतर्गत जिसकी भर्ती होगी, अग्निवीरों की भर्ती होगी, जो युवा अग्निवीर बनकर जाएंगे उन्हें चार साल के कार्यकाल में छुट्टी जरूर मिलेगी, लेकिन सेवानिवृत्त नहीं हो सकते। अगर चाहें कि हम इस्तीफा देकर चले आएँ तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि आदेश जारी किया गया है कि आपको चार साल का कार्यकाल पूरा करना पड़ेगा, आप भाग नहीं सकते। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, अग्निपथ योजना के अंतर्गत जिन अग्निवीरों की भर्ती होगी उनका भविष्य क्या होगा, चार साल बाद वह क्या करेंगे। तो बीजेपी के नेताओं के द्वारा स्टेटमेंट दिया जा रहा है कि चार साल के बाद उन्हें बीजेपी कार्यालय में सिक्योरिटी गार्ड रखा जाएगा। अडानी, अंबानी, महिंद्रा इत्यादि की तरफ से स्टेटमेंट आएगा, सब अपनी कंपनी में गार्ड रखेंगे। तो क्या जो सैनिक चार साल का कार्यकाल देश की सीमा पर पूरा करेगा वह सिक्योरिटी गार्ड बनेगा? आपको लगता है? कभी नहीं। आज उसी को लेकर विरोध हो रहा है, आज उसी को लेकर विरोध हो रहा है। भारत बंद का ऐलान किया गया, कितना इसका असर है आइए एक तस्वीर के माध्यम से समझते हैं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह नोएडा की तस्वीर है, यहाँ पर देखिए यह दिल्ली की तस्वीर है। मतलब कई राज्यों में इसका असर देखने को मिल रहा है, व्यापक असर देखने को मिल रहा है। जो हिंसक प्रदर्शन हो रहे हैं, जो आगजनी की जा रही है, यह पूर्णतः गलत है। शांतिपूर्वक प्रदर्शन करना चाहिए। हमने तो कई युवाओं से बात किया, उनसे चर्चा की कि ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको शांतिपूर्वक प्रदर्शन करिए। तो कई उदाहरण युवाओं के द्वारा दिया जाता है। कहा जाता है कि शांतिपूर्वक प्रदर्शन करने से क्या सरकार मेरी बात मान जाएगी? किसी कानून बिल का भी जिक्र होने लगता है कि एक बार धरना प्रदर्शन चलने के बाद ही सरकार के कानों में जू रेंगा जब चुनाव आ गया। तो सरकार इस, इस योजना को जो है चुनाव के पहले वापस लेगी और हम इसी तरह से करते रहेंगे। तो हमने कहा यह पूर्णतः गलत है, आप पर कार्रवाई भी हो सकती है। तो आप तस्वीर के माध्यम से समझ सकते हैं कितना जाम है और आज भारत बंद का कितना असर है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, अग्निपथ भर्ती को लेकर एक नोटिस जारी किया गया है, उस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूं। agnipath आर्मी चीफ मनोज पांडे का बयान है, अग्निवीरों के चयन की प्रक्रिया पारदर्शी होगी, अग्निवीर समाज और आर्मी के बीच काम करेंगे। अब काम क्या करेंगे यह तो वक्त बताएगा, अभी तो पटल पर आने दीजिए। या स्कीम है, योजना है, और रेगुलर भर्ती अब कभी नहीं होगी, न जल न थल न वायु। जल थल वायु में रेगुलर भर्ती नहीं होगी, रेगुलर भर्ती अग्निवीरों के जरिए होगी। यानी कि अप टू लिखा हुआ है, अगर सरकार चाहेगी तो एक परसेंट भर्ती करेगी, सरकार चाहेगी तो दस परसेंट भर्ती करेगी, सरकार चाहेगी तो पच्चीस परसेंट भर्ती करेगी, लेकिन पच्चीस परसेंट से ज़्यादा भर्ती नहीं करेगी। यहाँ पर देखिए, आर्मी की जो भर्ती होगी, अग्निवीर की जो भर्ती होगी, आर्मी अग्निवीर की जो भर्ती होगी, उसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नोटिफिकेशन हमने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है। अभी मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाऊंगा और टेलीग्राम चैनल पर जाकर उसे विस्तार से पढ़ भी पाएंगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, group one running 1.6 kilometre in 5 minute 30 second, pull pushup के बारे में बताया ten times, grade group two running 1.6 kilometre in 5 minute 45 second. उसके बाद पुल पुशअप के बारे में जानकारी दी गई सिक्स टू नाइन टाइम्स। तो फुल नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाना चाहता हूं, आप हमारे साथ बने रहिए। मैं चलता हूं टेलीग्राम अपने चैनल पर। तो जैसा कि आप टेलीग्राम चैनल देख सकते हैं, या Rcn News Today का टेलीग्राम चैनल है और इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको जानकारी दी जाती है। वीडियो अभी मेरे द्वारा अपलोड किया गया है, जानकारी बहुत पहले ही दी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं, जानकारी मेरे द्वारा दे दी गई, दो बजकर पैंतालीस मिनट पर जानकारी दी गई थी। अब इसको मैं ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये रहा full notification, recruitment rally notification. यहाँ पर देखिए बताया गया है, आप इसे पढ़कर समझ सकते हैं विस्तार से। मैं ज़्यादा कुछ इसमें नहीं बताऊंगा, मैं इसे आपको दिखा दे रहा हूं। अगर आपको नोटिफिकेशन पढ़ना है तो टेलीग्राम चैनल को और ग्रुप को ज्वाइन कर लें, दोनों ज्वाइन करें, क्योंकि दो टेलीग्राम चैनल है, एक ग्रुप है और एक चैनल है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, वेट करिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक चैनल है और एक ग्रुप है। ये मार्का कर देता, देखिए यहाँ पर एक चैनल है, एक ग्रुप है, तो दोनों को ज्वाइन करें जिससे सही सटीक जानकारी आपको मिल सके।
इधर अग्निवीरों को लेकर आनंद महिंद्रा के द्वारा ऑफर दिया गया है। अग्निवीरों को मिला नौकरी का ऑफर, आनंद महिंद्रा ने कर दिया भर्तियों का ऐलान। तो इंडिया टीवी की खबर है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आनंद महिंद्रा हो सकता है अपने कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड रखे, हो सकता है अपना बॉडी गार्ड भी बना ले किसी को, ऐसा हो सकता है। तो इसके बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप गूगल पर भी सर्च करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगली खबर KVS TGT PGT PRT नई भर्ती को लेकर है। आपको बता दें KVS TGT PGT PRT की भर्ती आएगी, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन जो मुझे खबर प्राप्त हुई है कि जल्द ही इसे भी संविदा पर किया जाएगा। संविदा पर करने की तैयारी चल रही है। केवीएस की जो भर्ती होगी केंद्रीय विद्यालयों में जो टीजीटी पीजीटी पीआरटी की भर्ती होगी या संविदा पर होगी। हो सकता है कि इस बार आपको रेगुलर का मौका मिल जाए, अगली बार से संविदा का मौका मिले, लेकिन अभी मैं कुछ स्पष्ट कह नहीं सकता। लेकिन जो जानकारी मिल रही है इस पर भी काम चल रहा है, विचार विमर्श चल रहा है, मीटिंगों का दौर जारी है। और केवीएस की टीजीटी पीजीटी पीआरटी भर्ती संविदा पर हो सकती है, एडहाक पर टीचर रखे जा सकते हैं। नोटिफिकेशन कब तक आएगा? तो नोटिफिकेशन आपको सितंबर से लेकर नवंबर के बीच में देखने को मिल सकता है। उससे पहले भी आ सकता है, लेकिन मैं अधिकतम आपको सितंबर से नवंबर बता रहा हूँ, क्योंकि अभी मीटिंग का दौर शुरू है। विचार विमर्श किया जा रहा है। केवीएस में जो टीजीटी पीजीटी पीआरटी की भर्ती आती है उसमें ज़्यादातर शिक्षकों को एडहाक पर रखने का प्लान चल रहा है। हो सकता है पदों की संख्या आपको कम देखने को मिले और जो पद कम होंगे और जो पद बचेंगे उस पर एडहाक पर नियुक्ति की जा सकती है, संविदा पर नियुक्ति की जा सकती है। तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, ऑथेंटिक जानकारी और मिलेगी तो मैं आपको और दूंगा। खबर यूपी ट्रिपल एस सी की है। यूपी ट्रिपल एस सी के सचिव के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। आपको मालूम होगा कि यूपी ट्रिपल एस सी पर धरना प्रदर्शन चल रहा है। यूपी ट्रिपल एस सी पर जो धरना प्रदर्शन होता है उसका कुछ भी असर नहीं होता है, ईमानदारी से मैं आपको बता दूं। इसके पहले जूनियर असिस्टेंट 2016 को लेकर धरना प्रदर्शन किया गया था, कुछ भी असर नहीं हुआ। हमने आपसे बताया था जून के पहले रिजल्ट किसी भी कीमत पर नहीं आएगा। और जूनियर असिस्टेंट 2016 के रिजल्ट को लेकर कई बार धरना प्रदर्शन किया गया था। और मैं आपको यह भी बता दूं, यूपी ट्रिपल एस सी के सचिव ने कहा है कुछ महत्वपूर्ण रिजल्ट को लेकर और परीक्षा को लेकर। हमने आपको क्या बताया था कि बोर्डिंग टेक्नीशियन की परीक्षा स्थगित नहीं होगी। स्थगित तभी होगी जब Agniveer को लेकर जो बवाल चल रहा है, हिंसक प्रदर्शन हो रहे, अगर यह बढ़ता गया तो हो सकता है तीन जुलाई को परीक्षा ना हो, नहीं तो परीक्षा होगी पच्चीस तारीख को या सत्ताईस तारीख को आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। कितने तारीख को? पच्चीस तारीख को या सत्ताईस तारीख को।
सेंटर के संबंध में आपको जानकारी मिल जाएगी। एएनएम का रिजल्ट आने वाला है, एएनएम पर काम चल रहा है। इस महीने के अंत तक तो संभावनाएं कम दिख रही हैं, हो सकता है अभी जाए, लेकिन 15 जुलाई के पहले एएनएम का रिजल्ट आएगा। उसके बाद लोअर पीसीएस का रिजल्ट आएगा। जो बताया जाता है वह सही हो जाए या पूर्णता सही नहीं है, क्योंकि ये सचिव के द्वारा कहा गया कि हम इतने दिन में रिजल्ट दे देंगे, इस सप्ताह रिजल्ट दे देंगे। तो भैया जो सप्ताह बताएं उसको मानकर मत चलिए, थोड़ा 10-15 दिन एक्स्ट्रा ही मानकर चलिए, क्योंकि आश्वासन अलग चीज़ होता है और रियल अलग चीज़ होता है। तो एएनएम के बाद लोअर पीसीएस 2019 का रिजल्ट आएगा, जैसा कि आपको कई चैनलों के माध्यम से बताया गया होगा। वैसे मैं मुझे जहाँ तक जान के अगस्त में जो है लोअर पीसीएस का रिजल्ट किसी भी कीमत पर आ जाएगा। नई भर्ती को लेकर रिमाइंडर भेजा गया है, इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था, अभी अनुमति नहीं मिली है, हो सकता है अनुमति मिल जाए तो अगले महीने आपको एक भर्ती का विज्ञापन देखने को मिल जाए। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।